जय गुरुजी, Shukrana Guru Ji. सारी संगत को जय गुरुजी। आज मैं आप सबको बताऊंगी गुरुजी क्या सिर्फ एक शब्द है। संगत जी, हमारे लिए क्या गुरुजी सिर्फ एक शब्द है या इसका कोई अर्थ भी है? गुरुजी एक ऐसा शब्द है जिसमें पूरी दुनिया समाई है, जिसमें हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है, जिसमें हर आंसू का जवाब है, जिसमें हर मुस्कान प्यारी है, जिसमें हर सांस मीठी है, जिसमें सब देवी देवताओं का वास है, जिसमें ज़िंदगी पूरी है, जिसमें हमारे कल्याण का मार्ग है, जिसके बिना ज़िंदगी अधूरी है, जिसमें खोकर ना सुबह का होश रहता है ना रात का। इस शब्द की व्याख्या बहुत मुश्किल है। दुनिया के लिए सिर्फ एक शब्द है, पर हमारे लिए, गुरु परिवार के लिए ये ज़िंदगी जीने की एक वजह है। गुरुजी सिर्फ शब्द नहीं, साक्षात गुरु हैं। इस शब्द का अपमान यानी हमारे गुरु का अपमान। हम ये जानते हैं, फिर भी हम इग्नोर करते हैं, अपमान करते हैं। जहाँ मर्जी वहाँ लिखते हैं, जहाँ मर्जी वहाँ स्टिकर चिपकाते हैं। संगत जी, घर के अंदर जो स्वरूप हम गुरुजी का लगाते हैं उसे हम बड़े प्यार से साफ करते हैं, उसका ध्यान रखते हैं, क्योंकि उसमें हमें गुरुजी दिखते हैं। जब हम जय गुरुजी बोलते हैं तो हमारे चेहरे पे एक मीठी सी मुस्कान आती है, क्योंकि हमने गुरु को याद किया। कितनी शक्ति है इस एक छोटे से शब्द में कि बस गुरुजी बोलते ही सारी परेशानियां जैसे ख़त्म हो जाती हैं, उससे लड़ने की एक नई हिम्मत मिल जाती है। क्या कभी हमने ये सोचा कि जब हम गुरुजी लिखा हुआ स्टिकर कार के पीछे लगाते हैं या घर के बाहर गेट में लगाते हैं तो उसकी सफाई कैसे होती है? कार के पीछे लगाए हुए स्टिकर की सफाई उसी कपड़े से वॉश करने वाला करता है जिससे वो टायर साफ करता है। क्या इज्जत दी हमने अपने गुरु को। कितनी बार तो सफाई भी नहीं होती, उसी धूल मिट्टी में गुरुजी का स्टिकर लगा रहता है और हम कहते हैं हम गुरुजी से प्यार करते हैं। क्या कहने, कितनी बार तो मैंने देखा है गुरुजी का स्टिकर कार के पीछे लगा तो है पर जी गायब है या फटा हुआ है, आई है ही नहीं, और हम वैसे ही लगा हुआ छोड़ देते हैं। क्या फ़र्क पड़ता है, सिर्फ स्टिकर ही तो है, है ना? हम घर के अंदर बैठे होते हैं और घर के बाहर गेट पे गुरुजी का स्टिकर लगाकर उन्हें घर के बाहर खड़ा कर देते हैं। कहते हैं हम गुरुजी से प्यार करते हैं।
माफ़ कीजिए, पर हंस उठता है मेरा मन हमारी सोच पर। अभी हाल ही में एक सत्संग में गुरुजी लिखा हुआ स्टिकर एक संगत ने दूसरी संगत को दिया कार के पीछे लगाने के लिए। उसी वक्त गुरुजी ने मुझसे बुलवाया, अंकल गुरुजी शब्द बहुत बड़ा है, ये साक्षात गुरु हैं, इसे कार के पीछे मत लगाइए, कोई भी कैसे भी कपड़े से उसको साफ करेगा तो अच्छी बात नहीं, आप स्टिकर को फ्रेम करवा के घर में लगा लीजिए। ये सुन के एक दूसरी संगत कहती है, नहीं, स्टिकर हम कार के पीछे लगा सकते हैं, इससे कार सेफ रहती है। गुरुजी भी हंस पड़े ये सुनकर और कहते हैं, जाने दे बेटा, चुप हो जा। कितना कष्ट पहुंचा होगा गुरुजी को ये बात सुनकर। गुरुजी फिर कहते हैं, बेटा मेरी ड्यूटी मुझे बता दी गई है आज, अब मुझे सिर्फ उन्हीं कार्स को सेफ रखना है जिनमें मेरे नाम का स्टिकर लगा है, क्योंकि इससे पहले जब स्टिकर्स नहीं बांटे जाते थे तब तो मैंने किसी का ध्यान नहीं रखा। चुप हो जा बेटा, रहने दे। गुरुजी जो महाशिव हैं, जो त्रिलोक के स्वामी हैं, जो पूरी दुनिया को चलाते हैं, उनके लिए हम इतनी छोटी सोच रखते हैं कि कार के पीछे या गेट पे स्टिकर नहीं लगाया तो वे हमारा कल्याण नहीं करेंगे। संगत जी, गुरुजी ने अपने आशीर्वाद से बहुत से सत्संग सुनवाए हैं और कई सत्संग में बताया गया है कि किस तरह गुरुजी ने उनके कार की, उनके घर की रक्षा की। उस वक्त तो कोई स्टिकर नहीं थे, फिर आज कैसे बिना स्टिकर के गुरुजी हमारा कल्याण नहीं करेंगे? ज़रा सोचिए, हमने हमारी कार में गुरुजी का स्टिकर लगाया है। एक दिन कुछ दुर्घटना होती है और कार का एक्सीडेंट हो जाता है, पर हमें खरोच भी नहीं आती। गुरुजी ने हमारी जान बचा दी, पर गुरुजी को तो कार को सेफ रखना चाहिए था, क्योंकि हमने उस पे जो स्टिकर लगाया है, हमारी जान जाती तो जाती, क्या फ़र्क पड़ता है, है ना? मुझे याद है, मैं एक बार ड्राइव कर रही थी, मेरा एक बहुत मेजर एक्सीडेंट होते होते बचा। बस उस एक मोमेंट में मैंने गुरुजी को याद किया और मैं अपनी कार के साथ सेफ थी। गुरुजी को तो मुझे बचाना ही नहीं चाहिए था, ना तो मेरे गले में लॉकेट था, ना ही कार पर कोई स्वरूप और ना ही कार के पीछे गुरुजी का स्टिकर। गुरुजी ने संगत द्वारा नियुक्त ड्यूटी को ठीक तरीके से नहीं निभाया, मुझे और मेरी कार को बचाकर, है ना? क्या गुरुजी पहले हमारा कल्याण नहीं करते थे? गुरुजी को श्रद्धा से और प्यार से सिमरन करो, इतना ही काफ़ी है। लॉकेट्स, स्टिकर्स और स्वरूप की कोई ज़रूरत नहीं है।
किसे दिखाना है हमें स्टिकर और लॉकेट्स लगाकर कि हम गुरुजी को फॉलो करते हैं? गुरुजी को पता है ना कि हम उन्हें मानते हैं, इतना ही काफ़ी है, ना कि पूरी दुनिया को बताने की ज़रूरत है कि हम गुरुजी की संगत हैं। गुरुजी का अपमान मत करो। गुरुजी सिर्फ शब्द नहीं, साक्षात गुरु हैं। इसे सिर्फ एक शब्द मानकर गुरुजी का अपमान ना करें। संगत जी, ये सब बंद कीजिए। गुरुजी के नाम पर दिखावा करना बंद कर दीजिए। गुरुजी हमारे मन मंदिर में बसते हैं। वो हमारा कल्याण स्टिकर और लॉकेट को देखकर या ब्रेसलेट स्वरूप को देखकर नहीं करेंगे। अगर हम मन से भी गुरुजी को याद करेंगे, गुरुजी का नाम लेंगे, तो भी वो हमारी भक्ति देखेंगे। आप अपने घर के अंदर स्वरूप रखिए, आप अपने घर के अंदर स्टिकर लगाइए ताकि आप उसको अच्छे से मन से साफ कर सकें, साफ कपड़े से साफ कर सकें। संगत जी, इस सत्संग में मैंने ये नहीं समझाया कि आपको स्टिकर कार पे नहीं चिपकाने हैं। मैंने ये समझाया है कि अगर जय गुरुजी में से कोई भी अल्फ़ाबेट हट गया है तो उसका अनादर ना करें, उसको जल्दी से जल्दी ठीक करा लें। और अगर आप जय गुरुजी या ब्लेसिंग ऑलवेज गुरुजी का स्टिकर लगाते हैं तो उसको रोज़ अच्छे से क्लीन कीजिए, खुद क्लीन कीजिए। संगत जी, वो भी गुरुजी का स्वरूप ही है, उसमें भी गुरुजी विराजमान हैं, तो आप उसको रोज़ अपने हाथों से अच्छे से साफ़ कीजिए, साफ़ कपड़े से साफ़ कीजिए। संगत जी, शो ऑफ के लिए ब्रेसलेट स्वरूप, लॉकेट स्वरूप या फिर पॉकेट साइज स्वरूप या फिर गुरुजी का कार का स्टिकर मत लगाइए। अगर आप अच्छे से केयर कर सकते हैं तभी आप लगाइए। प्लीज़ स्वरूप का अनादर मत कीजिए। अगर आपको गुरुजी से रिलेटेड कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर कमेंट में रिप्लाई करके या फिर वीडियो बनाकर ज़रूर दूंगी। जय गुरुजी, Shukrana Guru Ji.